Rhea Chakraborty जो है वो विष कन्या की तरह है। आपने देखा होगा धारावाहिक आजकल बहुत सारे सीरियल में आते हैं, लड़की कभी नागिन बन जाती है और भेष बदल के जाती है और फिर अपना कुछ करके आ जाती है। Rhea Chakraborty यही थी। जो इसका सपेरा था वो Mahesh Bhatt है, और वो क्या करता, डसने के लिए भेजता, फिर से उसका एग्जॉस्ट। ये Rhea Chakraborty देखिए, हमारा जो Sushant Singh Rajput था अभिमन्यु, वो सीधा साधा एकदम चॉकलेटी लड़का था, बेचारा जाके दलदल में फंस गया। इसीलिए चैनल के माध्यम से पत्रकार महोदया बोल, मैं बोल रहा हूँ, Abhimanyu the cute strong but सीधा था, सीधा था। आपने देखा होगा जब वो बात करता था तो साइंटिस्ट वाली बातें, क्या नाम है, मुझे ये करना है, मुझे वो करना है, मुझे अपने फैमिली में ये करना है, वो एक अलग था। चांद वाला जमीन, चमा-, चांद पे जमीन लिया था, वो एक अलग था, उसके पास अलग एक कॉन्सेप्ट था। इनके पास कॉन्सेप्ट अलग है। इनका आप जाके देखेंगे Alia Bhatt को, सोनाक्षी सिन्हा को, क्या नाम है, आ, आ, म-, Mahesh Bhatt को, सो-, Sonam Kapoor को, इनसे ये पूछो कि कितना लिपस्टिक लगाना है, इनसे ये पूछो कि कितना, कौन सा कपड़ा पहनना है, इनको ये पूछो, इनको तो ये नहीं पता है कि देश का प्रधानमंत्री कौन है, देश का मुख्यमंत्री, अ, महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री कौन है, गृह मंत्री कौन है, अ, क्या नाम है, राज्यपाल कौन है, गवर्नर क्या है, देश की राजधानी क्या है, आर्यव्रत कहाँ है, महाराष्ट्र में शिवाजी के बा-, शिवाजी के बारे में क्या आपको कुछ पता है? इनको कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं पता है, कुछ नहीं पता है, बस ये गॉसिप और कौन कितना चल रहा है। They behaving like the crab. आप केकड़े को देखा होगा, एक बाल्टी में केकड़ा डाल दो तो जो भी कोई केकड़ा ऊपर उसने कोशिश करेगा, नीचे वाला केकड़ा उसको खींच देगा। जाहिर सी बात है, Bollywood में अगर Sushant Singh Rajput अगर आगे बढ़ रहे थे तो इसमें दिक्कत क्या है? रिटायरमेंट वालों को दिक्कत क्यों होनी चाहिए? Salman Khan, आ, आ, क्या नाम है, शाहरुख खान को, Karan Johar को, इनको प्रॉब्लम क्या है? आपको प्रॉब्लम नहीं चाहिए कि प्रॉब्लम है कि ये बाहरी है, छोटे परिवार से आता है, ये छोटे-छोटे कास्ट के लोगों को, छोटे-छोटे, कास्ट के लोगों को एंट्री देगा Bollywood में और हमारा साम्राज्य खत्म हो जाएगा। The same thing happening like Gandhi परिवार और Bollywood. Bollywood में भी जैसे ही चीज़ें हैं, नेपोटिज्म का पूरा वॉल खड़ा है। मेरे लिए वंशवाद इंपॉर्टेंट है, मेरे लिए सब कुछ मेरा परिवार इंपॉर्टेंट है। आपने कभी देखा है, आपको याद है डेविड धवन का बेटा Movie में काम करता है, अनिल कपूर की बेटी Movie में काम करती है। अनुपम खेर साहब का बेटा Movie में काम करता है। उसके बाद क्या नाम है Salman Khan का पूरा परिवार Movie में काम करता है। आ, क्या नाम है उसके बाद भट्ट फैमिली ठड़की फैमिली की ठड़की फैमिली की बेटी दोनों Movie में काम करती है। उसके बाद आदित्य चोपड़ा के परिवार Movie में काम करता है। उसकी वाइफ रानी मुखर्जी Movie में काम करती है। उसका भाई धूम टू में थ्री में सब में Movie में काम किया है। तो ये क्या है? साम्राज्य है। कहीं आपने देखा है कि एक Bollywood का कोई एक्टर, जैसे मान लीजिए, चलिए एग्जाम्पल सनी देओल का, सनी देओल के फैमिली में उनके बाबूजी, उनकी माताश्री, उनकी बहन ईशा देओल, सब लोग Movie में, माने इनके परिवार आईआईएम में काम नहीं करेंगे, आईआईएम से स्टडी नहीं करेंगे, इनके फैमिली के लोग साइंटिस्ट नहीं बनेंगे, इनको बस नाचना है, नाचना है बस आपको। लेकिन जैसे कोई अच्छा टैलेंटेड नाचने वाला आ गया, अभी आपने देखा होगा टिकटॉक पे लड़का गुजरात का, बहुत गरीब सा लड़का, टिकटॉक पे एकदम ऐसे ऐसे खूब ज़बरदस्त डांस करता है जी, उसको लोग बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। वो वो जाएगा Bollywood में, उसको लोग को मुंह पे थूक के भर देंगे, क्योंकि वो एक गरीब झुग्गी फैमिली से जा रहा है, उसको नहीं घुसने देंगे। लेकिन वही Sonam Kapoor थोड़ा सा डांस कर लेगी, Sonam Kapoor, Sonam Kapoor, Sonam Kapoor डांस कर दिया, बाप रे, अरे सोनाक्षी सिन्हा डांस कर दी, नब्बे किलो वजन, हाथी जैसा शरीर, और डांस कर दिया बहुत बड़ा। अगर Salman Khan उसको अगर प्रमोट नहीं करता, क्या लगता है आपको कि Movie में काम कर लेती? सैकड़ों वैसी लड़कियां मुंबई में घूमती है लोकल ट्रेन में, सोनाक्षी सिन्हा जैसा, और उसको आपने दो Movie में ला दिया, अब बड़े अच्छी Movie एक्टिंग कर दिया। एक्टिंग किया नहीं, उसको इन, इन एक्टिंग का नेपोटिज्म का इंजेक्शन देके उसको चढ़ा के लाया गया सामने। ठीक है, लगातार मैं देख रहा हूँ जिस तरह से Pyara Hindustan और भी बहुत सारे छोटे मोटे यूट्यूबर्स जो हैं वो काम कर रहे हैं, कहीं ना कहीं लगातार उन, उन लाखों करोड़ों फैंस को ऑक्सीजन दे रहे हैं, ये बड़ी बात है। और रही बात Rhea Chakraborty की, तो मैं पूछता हूँ ये थी कहाँ पे दो महीने, एक महीने थी कहाँ थी? दो महीने पहले तुमने स्टेटमेंट जारी किया था कि he was not my boyfriend, death हुआ था दो दिन के बाद तुमने अपना सब कुछ आ, क्या नाम है सोशल मीडिया से डिलीट कर दिया था, कमेंट सेक्शन को ब्लॉक कर दिया था। आज तुम नाटक करने आई हो। और मैं तो बोल रहा हूं कि एक बार इस सीबीआई को, और कोई बात नहीं है, हमारे सुब्रमण्यम स्वामी पे विश्वास है, इस्कॉन भंडारी साहब पे बहुत विश्वास है कि कहीं ना कहीं दूध का दूध पानी होगा कि कौन गलत है कौन सही, क्योंकि कहीं ना कहीं लगातार लग रहा है इनको। आ देखिए, ये हुआ ऐसे नहीं है, Rhea Chakraborty अभी नहीं आई, ये पूरे प्लान के अकॉर्डिंग आई है। सब कुछ स्पॉइल्ड करके, सब कुछ ठीक ठाक करके, ताकि कल को कोई बात अगर हो तो ये नहीं बोला जाए कि मैंने ऐसा नहीं किया था। इसीलिए मैं बोल रहा हूँ कि Rhea Chakraborty बीस कन्या है जिसने मेरे Sushant Singh Rajput अभिमन्यु को Rhea Chakraborty ने आज ये बोल रही है कि जांच होनी चाहिए और नाटक कर रही है तू। अरे मेरे चॉकलेटी चॉकलेटी लड़के, मुझे याद है कि जब बारिश हो रही थी, जब Sushant Singh Rajput का फ्यूनरल था क्रीमेशन ग्राउंड में, उसमें India टीवी एक न्यूज़ चैनल ने पूछा कि आपने कुछ बोलना चाहें, चाहना है, आपको कुछ बोलना चाहेंगी? तो इसने सिर्फ वही बोला था कि नो कमेंट। उस समय आके रोती, पूरा लेट जाती, जिस तरह से आज लेट रही है कि मेरा बॉयफ्रेंड है, उसी समय लेट जाती, रोती कि नहीं मेरे बॉयफ्रेंड को इन सभी लोगों ने मारा है। लेकिन इतना बड़ा हेलमेट वाला चश्मा पहन के आ गई और आज बोल रही हो कि क्या नाम है, जांच होनी चाहिए। अरे ये लुटेरिन है, ये लूट, ये स्टार्टिंग से लूट रही थी और जा रही थी Mahesh Bhatt के पास। आपने देखा होगा बड़े बड़े घरों में जाएंगे, Mahesh Bhatt के पास क्या फ्यूचर है। Alia Bhatt लुटा रही है उस पे, उस पे पैसा, रणबीर कपूर पे पैसा। रणबीर कपूर ऐसा पांच पांच लड़की छोड़ रखा है। तो अब उसके चरित्र देखिए उसकी बेटी का, पूजा भट्ट पच्चीस बॉयफ्रेंड बने, आप पच्चीसों बॉयफ्रेंड उसको छोड़ के चले गए। Mahesh Bhatt पांच पांच लड़की शादी कर चुका है। कभी तो कंफ्यूज हो चुका हूँ कि इसके बड़ी कि, क्या किरण भट्ट की बेटी कौन है, इसकी दूसरी वाइफ कौन है, तीसरी वाइफ क्या है। आ जाता घर में शादी करके रखा है बीबी को और जाके क्या नाम है स्टूडियो में दूसरा हीरोइन के साथ चक्कर चला रहा है। माने ये ये हो क्या रहा था? और उसके पास तुम जा रही हो, और उसके बाद जब मीडिया ने कुछ पूछा तो तुम ही नहीं, तुम नहीं बोल रही हो, Mahesh Bhatt आके बोल रहे हैं कि she was sharing few words related to Sushant Singh Rajput, what is happening in her his life, उसके बारे में मुझे बता रही थी। तुम क्या डॉक्टर हो Mahesh Bhatt? तुम डॉक्टर हो? कहाँ से पढ़ाई करके आए हो तुम? तुम डॉक्टर हो? अरे तुम डॉक्टर नहीं हो, तुम एक नंबर का ठरकी और भ्रष्ट आदमी हो।
और आज पुलिस ने आदित्य चोपड़ा से पूछताछ की चार घंटों तक, जो उस कॉन्ट्रैक्ट को लेकर जो बात छानबीन की है, क्या कहना चाहोगे इस पे?
आ, सिर्फ आदित्य चोपड़ा से नहीं पूछताछ होनी चाहिए। अगर पूछताछ हुई है तो ये एक मुंबई पुलिस के लिए अच्छी बात है, लेकिन मुझे लगता है कि ये फॉर्मेलिटीज़ मुंबई पुलिस की तरफ से हो रहा है कि जैसे जैसे इसमें किसी का प्रेशर नहीं है, वहाँ पे महाराष्ट्र गवर्नमेंट का प्रेशर नहीं है, बाकायदा प्रेशर है उन तमाम करोड़ों फैंस का जो लगातार सोशल मीडिया से प्रेशर बना रहे हैं महाराष्ट्र गवर्नमेंट को, महाराष्ट्र पुलिस को, महाराष्ट्र पुलिस पे ब्लेम कर रहे हैं, उसके कारण फॉर्मेलिटीज़ पूरा कर रही है। जैसे like example call for the tea break and tea sessions, उसके लिए सब कुछ चल रहा है। Because जब एक तरफ मुझे समझ में नहीं आ रहा कि एक तरफ महाराष्ट्र का चीफ गृह मंत्री ये बोल रहा, अनिल अनिल देशमुख बोल रहे हैं कि अब इसकी सीबीआई जांच नहीं होनी चाहिए, मुंबई पुलिस बहुत बेटर कंडीशन में है एंड मुंबई पुलिस बहुत अच्छा से तरीके से जांच करेगी, लेकिन अब बोल रहे हैं अब बोल रहे हैं कि एक महीने के बाद भी लगातार सिर्फ इन्वेस्टिगेशन चल रही है और सिर्फ पूछताछ हो रही है, कार्रवाई नहीं हो रही है। कार्रवाई यानी कि हिरासत में नहीं लिया जा रहा है, यानी कि एक आ, आ, आप आ रहे हैं जा रहे हैं आ रहे हैं जा रहे हैं, लास्ट में फिर से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस होती है मुंबई पुलिस की सुसाइड मर्डर है इसलिए सुसाइड है इसलिए because of ये आ, इन साइकोलॉजिकली प्रॉब्लम था, मेंटल प्रॉब्लम था, आ, ये प्रॉब्लम था, वो प्रॉब्लम था, एक तरफ आप कॉल भी कर रहे हैं, तो ये क्या मैंने मजाक चल रहा है वहाँ पे महाराष्ट्र में, या मुंबई पुलिस मजाक कर रही है या फॉर्मेलिटीज़ पूरा कर रही है? उनको ये देखना होगा कि आखिर आप अपने केस को सीबीआई को क्यों नहीं हैंड ओवर कर रहे हैं, और राज्य सरकार के पास अथॉरिटी है कि सीबीआई को रिकमेंड करें सेंट्रल गवर्नमेंट को कि अगर आपको लगता है कि कहीं ना कहीं प्रॉब्लम है, ये पूछताछ वाला फॉर्मेलिटीज़ क्यों चल रही है? आप आप सिर्फ बुला रहे हैं, कभी आ, क्या नाम है संजय लीला भंसाली को बुला के बारह घंटा पूछवा लेते हो, कभी चार घंटा इनको आदित्य चोपड़ा को बुलाए हो आज, कभी किसी और डायरेक्टर एक्टर को बुलाते हो, कभी उसके नौकर को बुलाते हो। गिरफ्तारियां क्यों नहीं हो रही हैं? क्या हो रहा है अंदर में? अंदर में सिर्फ वड़ा पाव बेचा जा रहा, अंदर में वड़ा पाव और चाय पिला पिला के फॉर्मेलिटीज़ पूरा किया जा रहा है। देखिए मुंबई में ज़बरदस्त रील Movie और रियल Movie में काम चल रही है। जिस तरह से मुंबई पुलिस फिल्मों में काम करती है, ज़बरदस्त यूनिफॉर्म पहन के आ, इस केस को, इस केस को, इस केस को, इस केस को कैसे वो करना है, सेम ऐसे ही कर रही है। फॉर्मेलिटीज़ पूरा हो रहा है, रिपोर्ट कुछ भी नहीं आएगी, ढाक के तीन पात। जिस मुंबई पुलिस का हेड गृह मंत्री बोल रहा है कि इसकी इन्वेस्टिगेशन उतनी होनी नहीं चाहिए, उसी के एक और लीडर बोल रहे हैं संजय राउत कि इसमें ज़्यादा कुछ देखना नहीं है, साफ साफ दिख रहा है कि सुसाइड है। एक तरफ बुलाया जा रहा है, एक तरफ सुसाइड हो रहा है, एक तरफ कोई और कुछ बोल रहा है, तो क्या वहाँ पे इंटरटेनमेंट चल रहा है डेथ पे? Sushant Singh Rajput के डेथ पे इंटरटेनमेंट चल रहा है वहाँ पे। आप रिपोर्ट कहीं पे भी आपने देखा होगा, किसी भी मुंबई पुलिस ने किसी भी के खिलाफ एक एफआईआर दर्ज नहीं की है। Just they are doing time pass in the campus, like police station के अंदर में कोई कार्रवाई नहीं होगी। हम बार बार बोल रहे हैं कि स्टेट रिकमेंड करे सेंटर को कि यस इसके मामले में सीबीआई जांच होनी चाहिए, लेकिन जांच होगी नहीं। सवाल है कि अगर जांच होगी तो बड़े बड़े मछली पकड़े जाएंगे, बड़े बड़े राक्षस पकड़े जाएंगे, जो कि इन चीज़ों के लिए पीएचडी होल्डर हैं।
Movie तो बनाते ही हैं, साथ में वो भी पता है कि उनको किसको कैसे ख़त्म करना है, किसका करियर चौपट करना है, किसको कैसे डुबोना है, किसको कैसे ख़त्म करना है, इसके लिए भी पीएचडी होल्डर हैं। आपको क्या लगता है कि आईआईटीएन है Karan Johar? Karan Johar आईआईटीएन है या Salman Khan या यश रानी मुखर्जी या विद्या बालन, क्या क्या नाम है आ, ये सोहेल खान, क्या नाम है डेविड धवन। बात है कि आप मुंबई में रहते हो, एक अच्छा सा स्कूल में पढ़ लिए है, पांच इंग्लिश आ गया है, मुंह चिकना है, घने बाल हैं सर पे, उसके बाद आपने डायरेक्टर शुरू कर दिया। Because अपने फादर का जो साम्राज्य इसको टेक ओवर कर लिया, कट एक्शन कैमरा। क्यों इस देश में अच्छे अच्छे डायरेक्टर नहीं हैं? आ, क्या नाम है, केसरी Movie बनाने वाला, बहुत सारी मूवियाँ हैं जिनके डायरेक्टर हैं, लेकिन इनके पास कोई काम नहीं है। Movie बना लिया, let's start gossip. Karan Johar को बुला लिया, आ, क्या नाम है, उदय उदित्य चोपड़ा को बुला लिया, शाहरुख खान को बुला लिया, Salman Khan को बुला लिया, अंदर घर में party कर रहे हैं और देख रहे हैं खुद Salman Khan जाके पैर दबा के Karan Johar का बोलेगा कि इसका करियर चौपट कर दो ना यार, चौंतीस साल का लड़का है, ख़त्म कर दो यार, इतना पैसा सात करोड़ रुपये एक इस Movie का लेने लगा, अब मैं दस करोड़ रुपये लेता हूँ, बीस करोड़ रुपये लेता हूँ। तो यही सब होता है। आपको क्या लगता है कि ये कोई चैरिटी करते हैं? यशराज कोई Film है या शाहरुख खान, Salman Khan या क्या नाम है Karan Johar, ये लोग चैरिटी को थोड़ी करते हैं। अगर आपने कहीं बोला कि फ्लड रिलीफ फंड में कुछ डालना है, डाल के आ, इतना बड़ा पोस्टर चिपका दिया कि हमने दिया है, प्रधानमंत्री Modi जी को खाली हल्का सा बोल दिया कि Modi जी बहुत अच्छा, मैंने आपके फंड, फंड में पैसा दे दिया है और नाम कमा रहे हैं। इनके पास कोई चैरिटी नहीं है। लेकिन क्या है, सिर्फ गॉसिप और किसको कैसे ख़त्म करना है, कौन लड़की किसके साथ घूम रही है, किसको कैसे ख़त्म करना है, इसको ट्रैप बिछाना है, इसका करियर ख़त्म कर देना है, उसके घर में फूट डालना है, उसका करियर को स्पॉइल्ड कर देना है, ये सभी चीज़ का जालसाजी चल रहा है। और बार बार मैं Pyara Hindustan को बोलता रहता हूँ कि जिस तरह से आप लोगों ने मुहिम छेड़ा है, नो डाउट सैल्यूट आपकी टीम को, लेकिन जो चल रहा है ये फॉर्मेलिटीज़, आदित्य चोपड़ा को बुला के, कभी संजय लीला भंसाली को बुला के, कभी किसी उसको नौकर को बुला के, कभी उसको नौकर उसके घर पे जाके उसका बाउंड्री वॉल देख के, उसके रूम में एक बार घूम लेना है, एसी का हवा खा लेना है, बोला कि हाँ जांच चल रही है। आप वैसे मत करो। मुझे मालूम है कि मुंबई पुलिस कितना टैलेंटेड है। अगर टैलेंटेड, अगर मुंबई पुलिस टैलेंटेड होती, मुंबई पुलिस टैलेंटेड होती तो छब्बीस ग्यारह के लिए बाहर से नहीं बुलाया जाते थे, कमांडो नहीं बुलाया जाते थे। अब मुंबई पुलिस जानती है कि उनको मिर्ची के ट्रक से पैसे लेने में फुर्सत मिले तब ना इसके जांच करेंगे वो लोग।
सर इसी के बीच।